हेलो गाइस, तो आज हम फिर B.com के एक नए सब्जेक्ट की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नेम है Indian economy. हम इसका फर्स्ट चैप्टर करेंगे, state of Indian economy at the time of independence, यानी कि आज़ादी के समय हमारी इकॉनमी किस हालात या सिचुएशन में थी, हम ये डिस्कस करेंगे। यह चैप्टर हम वीके पब्लिशर्स की बुक से कर रहे हैं। आपको वीडियो में साथ में नोट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, सो प्लीज़ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करना और अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना जो बुक्स परचेज़ नहीं कर पा रहे हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आपने हमारे पहले वाले लेक्चर्स देखे हों तो आपको पता ही होगा कि हम किसी भी चैप्टर को करने से पहले उसकी इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं, तो हम इस चैप्टर की भी इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन। जब ब्रिटिश रूल के 200 साल बाद हमें 15 अगस्त 1947 को आज़ादी मिली तो हमारी इकॉनमी अंडर डेवलप्ड थी, यानी कि वो विकसित नहीं थी। सेमी फ्यूडल थी, यानी कि अमीर लोगों के द्वारा गरीब लोगों का या पछड़े हुए लोगों का शोषण किया जाता था। बैकवर्ड थी, पछड़ी हुई थी, यानी कि स्टैगनेंट थी, यानी कि हमारी कंट्री की जो डेवलपमेंट थी वो रुकी हुई थी। डिसइंटीग्रेटेड थी, यानी कि टूट के बिखर चुकी थी, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान बन चुके थे। वो हम आगे पढ़ेंगे कैसे डिसइंटीग्रेटेड हुई। हमारी कंट्री की ज़्यादातर पॉपुलेशन गरीब थी, एग्रीकल्चर पछड़ चुकी थी और हमारी कंट्री की बेसिक और बड़ी इंडस्ट्रीज़ तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी थी। ब्रिटिशर्स के इंडिया पे रूल करने के टू मेन मोटिव्स थे। कौन-कौन से मोटिव्स थे? फर्स्ट वन इज़ इंडिया से रॉ मटेरियल छीनकर अपनी ब्रिटिश इंडस्ट्रीज़ को ग्रो करना, जो कि ब्रिटेन यानी कि इंग्लैंड में थी। और सेकंड मोटिव क्या था उनका? उनकी ब्रिटिश मेड फिनिश्ड प्रोडक्ट्स को इंडियन मार्केट्स में सेल करना। वो पता क्या करते थे? रॉ मटेरियल तो सस्ता ले जाते थे और फिनिश्ड प्रोडक्ट्स को महंगे बेचकर इंडियंस को लूटते थे। ब्रिटिशर्स की पॉलिसी से हमारे Indian handicrafts and cottage industries बिल्कुल बर्बाद हो गई। ब्रिटिशर्स इंडियन फार्मर्स को फूड क्रॉप्स की जगह कमर्शियल क्रॉप्स जैसे कि कॉटन, जूट एक्सेट्रा ग्रो करने के लिए मजबूर करते थे, उन्हें फोर्स किया जाता था। ब्रिटिशर्स की कमर्शियल पॉलिसी की वजह से ही इंडिया को रॉ मटेरियल इंग्लैंड को एक्सपोर्ट करना पड़ता था और वहाँ बनी चीज़ों को इंपोर्ट करना पड़ता था। इस तरह ब्रिटिशर्स की इकोनॉमिक पॉलिसी की वजह से Indian economy poor, static, backward and mainly एग्रीकल्चर इकोनॉमी बन पाई। लेकिन फिर भी ब्रिटिश रूल के पॉजिटिव इम्पैक्ट को ठुकराया नहीं जा सकता। इसके अगर नेगेटिव इम्पैक्ट थे तो इसके कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट भी थे हमारी इकोनॉमी पे। ब्रिटिश रूल से इंडिया में political stability, strong administration, strict law, literacy, modernisation, commercialisation of agriculture आई। ये सभी ब्रिटिश रूल के इम्पॉर्टेंट आउटकम्स हैं। independence के समय Indian economy की स्टडी को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। नंबर वन, नेचर और categorisation of Indian economy on the eve of independence. Second point, structural pattern और main economic activities of Indian economy on the eve of independence. Third point is main features of Indian economy on the eve of independence. तो हम हम इसके फर्स्ट पॉइंट को नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। Thank you for watching.